उत्तरी अमेरिका के रेकिस्तान का मुल निवासी कंगार चुवा पानी नहीं पीता ये भारती चुव के आकार का इस्तंदार जीव होता है अन्य चुव की तरह ही ये भी अनाच खाता है और विलों में रहता है लेकिन इसे रेकिस्तान में पानी नसीब नहीं होता फिर भी इसके सरीर में पानी की कमी नहीं होती यूँ तो प्रकृती में अनेक जीवे जो बिना पानी के भी जिंदा रह लेते हैं साप छिपकली कीट आदिये जो भी भोजन करते हैं उसके माद्दम से सरीर में पानी की पूर्ती कर लेते हैं जैसे उट के बारे में यह कहा जाता है कि उसके सरीर में पानी की थेली होती है. चलिए देखते हैं कि कंगारु जिंदा रहने के लिए पानी का इंतिजाम केसे करता है? कंगारू चुहे के सरीर में अन इस्तंदार्यों की तरही लगबख 70% पानी होता है तुके बीच खाकर और रेगिस्तान में घूमते हुए भी कंगारू चुहे के सरीर में पानी का संतुलन बना रहता है इसे समझने के लिए एक अधन किया गया कंगारू चुहे को 60 ml पानी की जरूवत होती है ये लगबख 6 ml पानी तो बातवरण से प्राप्त कर लेता है ये जो बीच खाता है उसमें भी पानी की कुछ मात्रा होती है अगर 200 ग्राम बीच खाता है तो उसको 6 mm पानी बीजों से मिल जाता है बाकी के पानी का निर्माड उसके सरीर में रासाइनिक क्रिया के दोरान होता है इसके सरीर में होने वाली रासाइनी क्रियाओं में लगबक 54 मिलिमीटर पानी बनता है इस तरह 6 मिलिमीटर पानी का इंतजाम हो जाता है कंगारू चुए इस पानी का उपियों बहुत कंजूसी से करते हैं ड्रेगिस्तान में पाये जाने वाले पेड़ पोदे और जन्तूओ की ये कुभी होती है कि वे अपने सरीर से पानी का करते हैं काफी नपे तुले तरीके से करते हैं जन्तूओ के सरीर से पानी का खर्च मल, मूत्र, पशिना और सांस के द्वारा होता है पंगारू चुये की पेशाब में पानी की मात्रा कम होती है इसलिए ये गाड़ी होती है इसी तरह मल के साथ भी काफी कम पानी निकलता है दोनों में करमसा 13.5 और 2.6 mm पानी निकलता है शास के माद्दम से 43.9 mm पानी खर्चा होता है इसके सरीर से पसीनी के रूप में पानी नहीं होता कंगारू चुये के सरीर में यदि 60 mm पानी की वेवस्ता होती है तो खर्च भी लगवग इतना ही होता है अपने सरीर में पानी का संतुलन बरकरार रखने के लिए दोफेरी में ये बिल में दुवक्ते रहते हैं बिल में ठंडा को नमी रहने के कारण पानी नम होता है इस तरह कंगारू चुय आपने सरीर में पानी का संतुलन बनाये रखते हैं आप